Hello friends, welcome to AbhiClassesncertsolutions। मैं अजीत कुमार आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज फिर से मैं आप लोग के लिए लेकर आया हूं महत्वपूर्ण प्रश्न का एक नया सीरीज, और ये Crash course सीरीज है यानी आईक्यू सीरीज, और इसमें हम लोग बात करने वाले सामाजिक विज्ञान के अर्थशास्त्र के विषय में, जिसमें से अर्थशास्त्र में पूछे जाने वाले क्वेश्चन के विषय में बात करेंगे। और इसका Part-1 चैप्टर 1 2 3 का मैं डाल चुका हूँ, उसको देखिए जाकर के अभी। और अगर आप पार्ट यानी कि चैप्टर 4 5 देखना चाहते हैं तो आइए बताते हैं। तो सबसे पहले ब-, बता देता हूं कि ये आईक्यू सीरीज है, और इसमें मैंने आईक्यू सीरीज में सबसे पहले सिंपल आईक्यू का जो फर्स्ट पार्ट था वो दे दिए हैं। आज हम लोग बात करेंगे सेकंड, जिसमें चैप्टर 4 और 5 के विषय में बात करने वाले हैं। तो वीडियो को कीजिए लाइक और समझिए कैसे करना है। तो सबसे पहले बात करते हैं क्वेश्चन के विषय में। चैप्टर फोर, चैप्टर 4 में हम लोग बात किए थे वैश्वीकरण के विषय में। वैश्वीकरण, वैश्वीकरण एक प्रक्रिया है जिसमें क्या होता है कि जो दूसरे देशों के साथ व्यापार करने की प्रक्रिया है, दूसरे देश के साथ कैसे व्यापार करते हैं। और ये एक छोटी बड़ी बातें नहीं होती, एक बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां जो होता है एक देश से दूसरे देशों के साथ व्यापार, व्यापार करता है। एक देश से दूसरे देशों के साथ व्यापार, तीसरे यानी कि एक देश यानी कि एक जो कंपनी होता है वो बहुत सारे देशों के साथ जब व्यापार करने लगता है तो वह प्रक्रिया क्या करने लगती है, वैश्वीकरण। वैश्वीकरण एक विश्व शब्द से बना हुआ है, विश्व वैश्विक यानी कि विश्व स्तर पर व्यापार करना। तो ये शब्द आपको याद रखना चाहिए। तो बात करते हैं वैश्वीकरण में हम लोग एक बहुत ही important question पढ़ते हैं, बहुराष्ट्रीय कंपनियां। बहुराष्ट्रीय कंपनियां क्या करती है, किसी भी देश में जब आती है तो वो छोटे-छोटे कंपनियों को मात देने लगती है, यानी कि छोटे-छोटे कंपनियां उससे प्रभावित होने लगती है। तो यहाँ से ये क्वेश्चन बनता है। तो जो कोई भी देश होता है तो वैश्वीकरण के लिए अवरोध लगा देता है। अवरोध मतलब यानी कि दूसरे देश को अपने देश में प्रवेश करने नहीं देता है, आने तो देता है लेकिन व्यापार करने के लिए नहीं आने देता। और इस प्रक्रिया को हम लोग व्यापार अवरोधक कहते हैं या फिर व्यापार अवरोध कहते हैं। और इसको इंग्लिश में हम लोग ट्रेड बैनर भी, सॉरी, बैर, बैर, बैरियर, ट्रेड बैरियर भी कहते हैं। तो अब आता है क्वेश्चन यहाँ पर से कौन-कौन से क्वेश्चन बनते हैं देखिए। तो पहला क्वेश्चन ये 23 नंबर से स्टार्ट हो रहा है, क्योंकि 22 नंबर तक 1 2 3 में बात किए थे चैप्टर, और ये चैप्टर 4 है इसलिए। अध्याय 4, व्यापार और निवेश की नीतियों का उदारीकरण वैश्वीकरण प्रक्रिया में कैसे सहायता पहुंचाती है। यानी कि जब कोई देश उदारीकरण कर देता है व्यापार के लिए या निवेश के लिए, यानी कि अनुमति दे देता है आप हमारे देश में आइए व्यापार कीजिए या फिर निवेश कीजिए, यहाँ पर पैसा लगा के फैक्ट्री बनाइए, तो क्या होता है, इससे वैश्वीकरण में प्रक्रिया में सहायता कैसे मिलती है, ये आपको बताना है।
अगला क्वेश्चन है, वैश्वीकरण का प्रभाव जो होता है एक समान नहीं है। ये बात तो बहुत सही है कि वैश्वीकरण का प्रभाव एक समान नहीं है। बहुत सारे देशों में वैश्वीकरण प्रक्रिया बहुत तेज़ी से फैल रही है और बहुत सारे देशों में नहीं फैल रही है। तो इस कथन को अपने शब्दों में व्याख्या करना है आपको, क्या ये सही है या गलत है। अगला क्वेश्चन है कि भारत सरकार एक के द्वारा जो होता है विदेशी व्यापार एवं विदेशी निवेश पर अवरोध लगाने के क्या कारण थे, यानी कि भारत सरकार जो थे अवरोध क्यों लगाते थे। अभी आपको बताया था कि अवरोध क्यों लगाते हैं, तो यहाँ पर आपको आंसर लिखना है, और इन अवरोधों को सरकार क्यों हटाना चाहती थी और फिर बाद में इसे हटाना क्यों चाहती थी, ये आपको लिखना है। केवल भारत के विषय में यह क्वेश्चन लिखा गया है। अगला क्वेश्चन ये 26 नंबर का, विदेशी व्यापार तथा विदेशी निवेश में अंतर स्पष्ट कीजिए। ये अंतर स्पष्ट करना, इस दोनों में अंतर क्या होता है। अगला क्वेश्चन है कि दूसरे देशों में बहुराष्ट्रीय कंपनियां किस प्रकार से उत्पादन या उत्पादन पर नियंत्रण स्थापित करती है, यानी कि जब कोई देश दूसरे, यानी कि जब कोई कह सकते हैं बहुराष्ट्रीय कंपनियां अपने देश से दूसरे देश में जाती है तो वो वहाँ पर नियंत्रण, वहाँ पर अपने उत्पादों को कैसे बेचती है। एग्जाम्पल के लिए जो लोकल उत्पाद होता है ना वही लोग खरीदना चाहता है, परंतु ये बहुराष्ट्रीय कंपनियां आकर के इसको मात दे देती है और ये अपने उत्पादन को बेचने लगती है। तो उसके लिए वो क्या-क्या करती है, ये सारी चीज़ें आपको इस क्वेश्चन में बताना है। तो यही था कुछ क्वेश्चन चैप्टर फोर से जो यहाँ पर ख़त्म हो जाता है। अगला आता है चैप्टर फाइव, जो बहुत ही आसान सा चैप्टर है और इसमें हम लोग बात किए थे उपभोक्ता अधिकार के विषय में। ये आपके लिए भी जानना बहुत ही ज़्यादा जरूरी था क्योंकि आप भी एक उपभोक्ता है। दुनिया में जितने भी लोग किसी वस्तु को खरीदते हैं वो एक उपभोक्ता है, क्योंकि वो किसी चीज़ का उपभोग कर रहे हैं। और उपभोक्ता के पास कितने अधिकार है, ये सारी चीज़ हम लोग पढ़े थे। मुख्य रूप से उपभोक्ता के पास पांच अधिकार दिए गए हैं और उन्हीं अधिकारों के विषय में हम लोग पढ़े थे कि इस, इसका प्रयोग कैसे होता है, क्यों होता है, किस तरह से होता है। और सबसे important question ये था कि आखिरकार ये उपभोक्ता अधिकार सबसे पहले आया कब, ये चीज़ सामने आया था। तो इन सभी क्वेश्चन के विषय में पढ़े थे। पहला क्वेश्चन है कि तीन उदाहरणों के साथ उपभोक्ता जागरूकता की जरूरतों का वर्णन कीजिए। यानी कि जो उपभोक्ता जागरूक नहीं, एग्जाम्पल के लिए आप एक मोबाइल खरीदते हैं या फिर कोई भी वस्तु खरीदते हैं, आप मोबाइल नहीं कोई भी वस्तु खरीदते हैं और आपका वह वस्तु खराब हो जाता है, तो आप क्या समझते हैं, चलो कोई बात नहीं खराब हो गया दूसरा खरीद लेंगे। बट ये नहीं होना चाहिए, क्योंकि आपके पास ये अधिकार है कि अगर वह वस्तु खराब हो जाता है तो आप उस कंपनी के खिलाफ बोलिए कि यह वस्तु इतना जल्दी खराब क्यों हुआ। इसी को बोलते हैं जागरूक, यानी कि लोगों को जागरूक करना। तो ये जरूरी है, क्यों, आपको क्यों लगता है, इसकी ज़रूरतों का वर्णन करना है। अगला क्वेश्चन है इसी चैप्टर से, और क्वेश्चन यह है उनतीस नंबर कि उपभोक्ताओं के किन्हीं तीन अधिकारों को बताइए। यहाँ पर उपभोक्ता अधिकार को बनाना है, बताना है, वो भी केवल तीन ही बताना है और प्रत्येक पर कुछ पंक्ति भी लिखना है कि वो कौन सा अधिकार है, क्या है, नहीं है, ये सारी बातें आपको इसके विषय में बताना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि उपभोक्ता सुरक्षा अधिनियम 1986 यानी कि 1986 के निर्माण की जरूरत क्यों पड़ी? यानी कि उपभोक्ता अधिकार सबसे पहले सामने आया था 1986 में, इससे भी पहले सामने आया था, तब तक आंदोलन चल रहा था, लेकिन मुख्य रूप से इसके निर्माण की बात जब आती है तो 1986 में आती है और इसी समय इसका निर्माण किया गया और इसी समय से सबको ये अधिकार दे दिए गए हैं। तो क्वेश्चन ये आता है कि इसकी बनाने की जरूरत क्यों पड़ी, ये आपको यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर बताना है। अगला क्वेश्चन है कि 31 नंबर है कि भारत में जो होता है उपभोक्ता आंदोलन की शुरुआत किन कारणों से हुई? भारत में भी उपभोक्ता आंदोलन की शुरुआत हुई और उसके कारण क्या थे? क्योंकि भारत में भी उपभोक्ता का शोषण हो रहा था। मुख्य रूप से आंदोलन तब आता है जब उसका शोषण होता है, तो शोषण हो रहा था उपभोक्ता का, इसलिए यहाँ पर उपभोक्ता आंदोलन आया। तो क्या-क्या शोषण हो रहा था ये आपको बताना है। अगला है कि कुछ ऐसे कारण कारकों की चर्चा करें जिनसे उपभोक्ताओं का शोषण होता है। उपभोक्ता का शोषण किस प्रकार से किया जाता है बाजार में या फिर और कहीं, वो आपको यहाँ पर बताना है। और यहाँ पर ही कह सकते हैं कि ये आपका ECONOMICS का भी यानी कि अर्थशास्त्र का भी ये पूरा कह सकते हैं कंप्लीट हो चुका है। और इसमें हम लोग बात किए कुछ क्वेश्चन के विषय में, और यहाँ पर हम लोग कह सकते हैं कि ये वीडियो देखने के बाद अभी तक मैंने 4 बुक यानी कि इतिहास, CIVICS यानी कि नागरिक शास्त्र, भूगोल, GEOGRAPHY और ECONOMICS अर्थशास्त्र के विषय में सारे important question जो सिंपल सिंपल बनने यानी कि कह सकते हैं जो ज़्यादातर पूछे जाते हैं या फिर पूछे जाने वाले हैं, वो सारे क्वेश्चन मैंने लिख डाले। अगर आप ये सारे पढ़ लेते हैं तो आपका एग्जाम में बहुत ही बेहतर Marks से पास हो सकते हैं। ना कि आपका रिजल्ट 100% होगा बल्कि Marks भी 100% हो सकता है। और अगर ये आपसे नहीं बन रहे हैं, आपको लग रहा है कि ये बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट है, तो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ वी वी आई क्यू यानी कि वेरी वेरी important questions. वो देखने के लिए ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और दबाइए बेल आइकन। और अगर वीडियो पसंद आए तो कीजिए लाइक, और कोई भी आपके मन में सवाल है तो कीजिए कमेंट हमें, क्योंकि मैं आपको बताऊंगा उसको सवाल का जवाब और आने वाले वीडियोस में। तो अभी तक के लिए इतना ही करिए। अगर आप नए आए हैं तो सब्सक्राइब करने मत भूलिएगा, क्योंकि यहाँ पर ही आपको मिलता है हिंदी का एक बेस्ट सॉल्यूशन। अगर आप कह सकते हैं अगर आप बेहतर तरीके से एग्जाम प्रिपेयर करना चाहते हैं तो आप लेक्चर को देख करके इसका आंसर लिखने का आप खुद से ट्राई कीजिए, और मैं लेकर आऊँगा इसका सभी का आंसर दिसंबर से। तो अभी तक के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।